बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। सुबह से मैं बहुत सारे <laughs> जवाब दे चुका हूँ वॉइस मैसेजेस पे, लेकिन अभी जो ताज़े आते जा रहे हैं उनके भी जवाब हो रहे हैं, चूँकि साथ वीडियो भी बन रही हैं। तो ये मुझे लगता है डीजी खान वाले मुझे निकलने नहीं दे रहे <laughs> इसी जगह पे ही रुका हुआ है एक दफ़ा एक। हाँ जी, देखते हैं।
बहुत शुक्रिया सर जी, अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह आपको खुश रखे।
अच्छा, माशाअल्लाह।
सर जी मैं एक दूसरी मेरी भैंस है, वो जो है ना गोबर जो है ना करती है, तो जो मैं उसको दलिया देता हूँ ना वो साबित दलिया यानी निकलता है, और जो भूसा होता है ना वो भी गला हुआ जैसे होता है, गोबर में ऐसा नहीं होता है।
ओहो,
जैसे यानी उसका पेट सही नहीं है, पता नहीं उसका क्या प्रॉब्लम है।
हाजमा ठीक नहीं है इसका।
हमने तो नया नया काम स्टार्ट किया, हमको इतना समझ नहीं आती, थोड़ा ऐसा प्रॉब्लम जब हो जाता है। तो अगर सर आपके पास टाइम हो तो जवाब दे देना। हमने आपका बहुत टाइम मैंने ज़ाया किया, पहले भी 2-3 मैसेज किया, आप शायद इस टाइम बहुत बिजी होता है सर।
<laughs>
अगर टाइम हो तो कोई इलाज बता देना प्लीज़, अगर नहीं हो तो मुश्किल नहीं है सर। बहुत शुक्रिया सर, अल्लाह आपको सलामत रखे।
मेरी जान, मेरी जान, पहले भी आपको सवाल बड़े बर वक्त मिले हैं और फॉर्चुनेटली आप वो शख्स हैं कि इस वक्त मेरी वीडियोस बन रही हैं। ये अभी थोड़ी देर बाद इंशाअल्लाह ताला आज के दिन ही जब ये ख़त्म होंगी तो मैं प्रोसेस करके इनको यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा। और ये जो आपकी भैंस है दूसरी, इस जिसका सही उसका हाजमा ठीक नहीं है, इसको एक तो डाइजेस्टिव एक मैंने एक बनाया हुआ है हाजमे का पाउडर, वो प्लीज़ वो देख लें मेरा प्रोग्राम। अगर हाजमे का पाउडर अगर बना सकते हैं तो वो बना लें, नहीं है तो मोटी मोटी चीज़ें उसमें मैं आपको बता देता हूँ, वो बना लें। और इसको हाजमे का हफ्ते में 2 दफ़ा ज़रूर इसको पिन्नी एक क्रिकेट के बॉल के बराबर पिन्नी बना के उसको दे दिया करें। वो ये है कि सौंफ ले लें कोई, आपको मोटा सा, क्योंकि और भी भैंसे हैं आपके पास, तो आधा किलो सौंफ ले लें और आधा किलो ये जवाइन ले लें, मोटे मोटे बताने लगा हूँ। और उसमें 250 ग्राम सफ़ेद नमक डाल लें, और अगर वो काला नमक हो तो आधा काला और आधा सफ़ेद नमक डाल लें, ठीक है। और इसके अलावा आप अगर मिल जाए उधर से एक मिलता है चरायता, चरायता भी ले लें कोई 100 ग्राम, उसके अंदर चरायता भी उसको वो पाउडर फॉर्म बना लें और वो भी इसके अंदर डाल लें, क्योंकि वो स्टिक्स ही होती हैं, उनको कूट लें और उसके बाद ग्राइंडर में ग्राइंड कर लें। इन सारी चीज़ों को ग्राइंड कर लें, ज़्यादा बेहतर है। और इसी तरह उसमें सफ़ेद ज़ीरा हल्का सा 100 ग्राम वो भी डाल लें। और इसी तरह एक रियौंद चीनी मिल जाती है ये पंसार से, वो भी 100 ग्राम डाल लें।
और ये और हस्बे ज़रूरत आप गुड़ डाल लें। आगे सर्दियां आ रही हैं को 100 ग्राम 125 ग्राम सुंड भी डाल सकते हैं। ये सारी चीज़ें मिला के मिक्स कर लें मेरी जान, और इसको गुड़ में मिला के इनकी बना लें पिनियाँ। हस्बे ज़रूरत गुड़ ले लें। ये आप पूछेंगे कितना गुड़, को किलो 2 किलो ले लें, उसके साथ जितने के साथ ये पिनियाँ बन जाती हैं। पिनियाँ बना के ये इनको दें, इसका हाजमा ठीक रहेगा। इसी तरह कार्मिनेटिव मिक्सचर मिल जाता है, हाजमे का मिक्सचर, वो भी बोतलें ले आएँ, वो कभी कभी वो दे दिया करें। इसी तरह एक मिल जाता है एलवी जेस्ट पाउडर, वो भी कभी कभी वो भी ले आएँ, 100 125 ग्राम वो भी दे दिया करें बिस्मिल्लाह करके, एलवी जेस्ट पाउडर भी। तो ये जब देखेंगे तो इनसे इसका हाजमा बेहतरीन हो जाएगा। फिर भी कोई शिकायत हो तो 2 दिन आपने हेपा गार्ड या हेपा गन के 25-25 सीसी के टीके लगाएं, फिर मेरी जान मुझे बताएं कि ये सही होता है या नहीं। सही होगा इंशाअल्लाह ताला। और <laughs> आप मुझे अगर मैं गलत ना, अरशद ही मेरा ख्याल है शुरू में आप का नाम मैंने सुना था, अरशद और DG Khan से। और ये चूँकि लगातार आपके प्रोग्राम्स भी अपलोड होने के लिए तैयारी पकड़ रहे हैं, <laughs> ये मैं इनको बाकायदा रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ और आपको डायरेक्ट हर एक चीज़ का जवाब वो भी दे रहा हूँ। दुआओं में याद रखें। फी अमान अल्लाह। अल्लाहु अकबर कबीर, अल्लाहुम्मा सल्ली।